नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में तीन से पाँच तक के बच्चों को स्कूल बुलाने की तैयारी। राज्य के सरकारी स्कूलों में प्राथमिक शिक्षा के लिए स्कूल खोलने की तैयारी शुरू हो गई है। नौवीं से बारहवीं, छठी से आठवीं के बाद अब तीसरी से पाँचवीं क्लास खोलने पर मंथन चल रहा है। बता दें, इसमें सबसे पहले तीसरी, पाँचवीं, आठवीं और दसवीं के वैसे स्कूल जिनका चयन नेशनल अचीवमेंट सर्वे के लिए किया गया है, उनके छात्र छात्राओं को बुलाया जाएगा। 12 नवंबर को होने वाले नेशनल अचीवमेंट सर्वे की तैयारी कराई जाएगी ताकि झारखंड का परिणाम बेहतर आ सके। बता दें, कोरोना की रफ्तार धीमी होने और कम मामले आने के बाद 6 अगस्त से नौवीं से बारहवीं के हाई और प्लस टू स्कूल खोले गए। वहीं 24 सितंबर से छठी से आठवीं के मिडिल स्कूल बच्चों के लिए खोले गए और प्राइमरी स्कूल खोलने की तैयारी शुरू कर दी गई है। मौसम विभाग के अनुसार तेलंगाना के आसपास बने चक्रवात का असर झारखंड के करीब करीब सभी जिलों में पड़ा। राज्य के संताल, कोल्हान और मध्य भारत के कई इलाकों में अच्छी बारिश हुई। चक्रवात के कारण उड़ीसा और आसपास के राज्यों में एक निम्न दबाव बना हुआ है। बता दें, बुधवार को राज्य के कई इलाकों में इसका असर रहेगा। सीबीएसई के दोनों टर्म की परीक्षा देनी होगी। केंद्रीय माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की दसवीं और बारहवीं की परीक्षा इस सत्र से दो टर्म में ली जा रही है। बता दें, टर्म वन परीक्षा की तिथि घोषित कर दी गई है। दसवीं की परीक्षा 30 नवंबर से 11 दिसंबर तक होगी। वहीं बारहवीं की परीक्षा 1 से 22 दिसंबर तक होगी। परीक्षा पैटर्न में बदलाव और नियमों को लेकर बोर्ड ने स्कूलों को जानकारी दी है। इसके तहत विद्यार्थियों को दोनों टर्म की परीक्षा में शामिल होना अनिवार्य है। यदि विद्यार्थी किसी एक टर्म की परीक्षा में शामिल नहीं होते हैं तो इस स्थिति में उनका रिजल्ट पेंडिंग में रखा जाएगा। बता दें, शुरुआत में जब दो सत्र में परीक्षा लेने की बात आई थी तब विद्यार्थियों और अभिभावकों के मन में था कि टर्म वन की परीक्षा प्री बोर्ड की तरह आंतरिक मूल्यांकन के लिए होगी, लेकिन बोर्ड ने साफ किया है कि दोनों टर्म में शामिल होना जरूरी है। ओबीसी मोर्चा 24 से सभी प्रमंडल में करेगा सभा और रैली। देश में जातीय जनगणना और राज्य में ओबीसी के बावन प्रतिशत हिस्सेदारी को लेकर राष्ट्रीय ओबीसी मोर्चा राज्य के सभी प्रमंडलों के 25 शहरों में सभा और ओबीसी हिस्सेदारी मार्च निकालेगी। इसकी शुरुआत रांची से 24 अक्टूबर को होगी। इसकी जानकारी मंगलवार को हरमू में आयोजित प्रेस कॉन्फ्रेंस में मोर्चा के प्रदेश अध्यक्ष राजेश गुप्ता ने दी है।
झारखंड में बनेगा एक और गोरखा बटालियन। दिखने में स्मार्ट, काम के प्रति गंभीर, चुस्त दुरुस्त व फुर्तीला के साथ साथ भीड़ प्रबंधन में माहिर गोरखा के जवान वीआईपी की पहली पसंद है। यही वजह है कि झारखंड के जितने वीआईपी के पास एस्कॉर्ट वाहन है, वहां अंगरक्षक की ड्यूटी गोरखा के जवान कर रहे हैं। बता दें, अंगरक्षक ड्यूटी के लिए गोरखा के जवानों की मांग इतनी है कि राज्य सरकार ने जैप वन की तरह ही एक अतिरिक्त गोरखा बटालियन बनाने का प्रस्ताव भी तैयार कर लिया है। इसके लिए रातू के सिमलिया में 50 एकड़ भूमि चिन्हित भी की जा चुकी है। प्रक्रिया शुरू होने के बाद गोरखा युवाओं के लिए नौकरी के रास्ते भी खुलेंगे और गोरखा बटालियन और सशक्त बनेगा। झारखंड में कुपोषण व एनीमिया को दूर करेगा फोर्टिफाइड चावल। झारखंड सरकार लोगों को फोर्टिफाइड चावल देने की तैयारी कर रही है। इसे राज्य के जन वितरण प्रणाली केंद्र से जोड़ने की तैयारी चल रही है। इसकी सुविधा होने से अब लोगों को आयरन युक्त फोर्टिफाइड चावल मिल सकेगा। बता दें, राज्य के कुपोषण प्रभावित क्षेत्रों में सर्वप्रथम इसकी सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। पायलट परियोजना के तहत खाद्य आपूर्ति विभाग पूर्वी सिंहभूम के धालभूमगढ़ और चाकुलिया प्रखंड से इसकी शुरुआत की जाएगी। झारखंड में बिजली बिल की वसूली के लिए आज से चलेगा विशेष अभियान। झारखंड बिजली वितरण निगम 20 अक्टूबर से बकाया बिजली बिल की वसूली के लिए एक विशेष अभियान चलाएगा। बता दें, अभियान 31 अक्टूबर तक चलेगा। निगम के निदेशक के के वर्मा ने सभी एरिया बोर्ड के महाप्रबंधक और अधीक्षक अभियंता को इस बाबत निर्देश दिया है। उन्होंने मंगलवार को वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से राजस्व वसूली की समीक्षा करते हुए कहा कि जो भी लंबित कनेक्शन हैं उसे जल्दी जारी करें। जो लोग बकायेदार हैं उन्हें चिन्हित कर बिजली बिल जमा करने का आग्रह किया जाए। नेतरहाट प्रवेश परीक्षा 23 जनवरी को होगी। झारखंड के सबसे प्रतिष्ठित सरकारी स्कूल लातेहार स्थित नेतरहाट आवासीय विद्यालय में सत्र 2021-22 में दाखिला के लिए प्रवेश परीक्षा अगले साल 23 जनवरी को होगी। इसमें दाखिले के लिए आयोजित होने वाली प्रवेश परीक्षा में शामिल होने के लिए आवेदन भरने की अंतिम तिथि एक बार फिर बढ़ा दी गई है। बता दें, अब छात्र इस परीक्षा में शामिल होने के लिए 20 नवंबर तक ऑनलाइन फॉर्म भर सकते हैं। ऑफलाइन माध्यम से आवेदन करने पर इस तिथि तक आवेदन विद्यालय को मिल जाना चाहिए। विद्यालय प्रबंधन ने अभिभावकों एवं विद्यार्थियों की मांग पर आवेदन की तिथि को एक बार और विस्तार दिया है।
झारखंड में मेडिकल और नर्सिंग छात्रों की नियुक्ति प्रक्रिया शुरू। झारखंड सरकार कोरोना से निपटने तथा लोगों को स्वास्थ्य सुविधाएँ सहज उपलब्ध कराने के लिए मेडिकल एवं नर्सिंग के अंतिम वर्ष के छात्रों की सेवा लेगी। इसके तहत निर्धारित अवधि के लिए संविदा पर उनकी नियुक्ति की जाएगी। बता दें, केंद्र से इसकी अनुमति मिलने के बाद राष्ट्रीय स्वास्थ्य अभियान झारखंड ने इनकी नियुक्ति प्रक्रिया शुरू कर दी है। राज्य सरकार ने मेडिकल के एक हज़ार इकतालीस छात्र छात्राओं, नर्सिंग के बारह सौ नौ छात्र छात्राओं के अलावा दो सौ दस बीडीएस व आयुष चिकित्सकों की नियुक्ति की प्रक्रिया शुरू की है। झारखंड में एक बार फिर कोरोना के मामले बढ़ने लगे हैं। बता दें, झारखंड में कोरोना के सत्रह नए केस मिले हैं, जो रांची से ग्यारह, पूर्वी सिंहभूम से एक, हजारीबाग से तीन, पश्चिमी सिंहभूम से दो मरीज मिले हैं। झारखंड में कुल एक्टिव केस की संख्या एक सौ अट्ठाईस है। भारत में चौदह हज़ार नौ सौ तैंतीस नए केस मिले हैं। भारत में कुल एक्टिव केस की संख्या एक लाख इकहत्तर हज़ार आठ सौ तिरासी है। आदिवासी युवती से छेड़छाड़ में झारखंड कल्याण विभाग का पदाधिकारी श्रवण गिरफ्तार। झारखंड के दुमका जिला के कल्याण विभाग में पदस्थापित श्रवण कुमार को खूंटी पुलिस ने मंगलवार की सुबह रांची के मोराबादी इलाके स्थित उनके घर से गिरफ्तार किया है। बता दें, श्रवण कुमार पर खूंटी में पदस्थापना के दौरान एक आदिवासी युवती से छेड़छाड़ का आरोप है। अधिकारी पर तोरपा क्षेत्र की रहने वाली एक आदिवासी युवती ने आरोप लगाया था। मामला 2015 का है। बता दें, युवती के बयान पर श्रवण कुमार पर एसटी एससी एक्ट के तहत प्राथमिकी दर्ज की गई थी। झारखंड में भी दिखने लगा बिहार में राजद और कांग्रेस के बीच कलह का असर। बिहार में राजद और कांग्रेस के बीच की कलह का असर झारखंड में भी दिखने लगा है। बता दें, पूर्व प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष एवं राज्य सरकार के वित्त मंत्री डॉक्टर रामेश्वर उरांव ने कहा कि झारखंड में राजद का कोई जनाधार नहीं है। उनके बयान पर राजद के प्रदेश अध्यक्ष अभय कुमार सिंह ने पलटवार करते हुए कहा कि लोहरदगा विधानसभा क्षेत्र से रामेश्वर उरांव की जीत राजद कार्यकर्ताओं के बूते हुई थी। उन्हें राजद के संबंध में प्रतिकूल टिप्पणी करने से बचना चाहिए। झारखंड में राजद का व्यापक जनाधार है। हिमाचल के किन्नौर में अभी भी फंसे हैं झारखंड के नब्बे श्रमिक। हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले में अभी भी झारखंड के नब्बे से अधिक श्रमिक फंसे हुए हैं। अब तक कुल इकसठ श्रमिकों की वापसी हुई है। बता दें, खूंटी, तोरपा और बंद गाँव के रहने वाले ये श्रमिक चार जत्थों में झारखंड लौट चुके हैं। अगले दो तीन दिनों में अन्य श्रमिकों के भी झारखंड लौटने की संभावना बनी हुई है। हिमाचल से झारखंड लौटे फागू ने बताया कि वह खूंटी के हुरमू प्रखंड के भोड़ा गाँव का रहने वाला है। उसके गाँव से कई लोग किन्नौर गए थे। वहां Rathi hydro electric power project private limited में काम करते थे।
सीएनजी बन रहा पेट्रोल का विकल्प। पेट्रोल के दाम जेब पर भारी पड़ने लगा है। बता दें, इस महंगाई का नतीजा यह रहा है कि कार चालक पेट्रोल छोड़ अब सीएनजी को अपनाने लगे हैं। पेट्रोल की तुलना में सीएनजी छब्बीस रुपये पैंतीस पैसा सस्ती पड़ रही है और एवरेज भी अच्छा मिल रहा है। बता दें, सोमवार को रांची में पेट्रोल की कीमत सौ रुपये पच्चीस पैसा थी। वहीं एक किलो सीएनजी गैस की कीमत केवल तिहत्तर रुपये नब्बे पैसा है। कार की एवरेज अगर एक लीटर में बारह किलोमीटर है तो सीएनजी में इसकी एवरेज तीस किलोमीटर प्रति किलो के आसपास पहुंच जाती है। वैक्सीनेशन के दूसरे डोज लेने को अलर्ट करेंगे बीएलओ। अब बीएलओ घरों पर जाकर लोगों को सूचित करेंगे कि उनके कोविड 19 वैक्सीन के सेकेंड डोज का समय हो गया है, कृपया नज़दीकी टीकाकरण केंद्र में जाकर वैक्सीन जरूर ले ले। इसे लेकर बीएलओ द्वारा एक पर्ची भी उपलब्ध कराई जाएगी। इसमें वैक्सीन के सेकेंड डोज से संबंधित जानकारी होगी। बता दें, बूथ लेवल ऑफिसर के माध्यम से मतदाता सूची में नाम होने की जानकारी देने के साथ साथ कोविड 19 वैक्सीनेशन से संबंधित जानकारी देने वाला रांची राज्य का पहला जिला होगा। उपायुक्त ने टीकाकरण कोषांग के नोडल पदाधिकारी को इस संबंध में आवश्यक तैयारी करने का निर्देश दिया है। एचईसी कर्मियों ने कैंटीन भत्ता बंद करने का विरोध किया है। एचईसी मजदूर संघ की बैठक मंगलवार को एम्स कार्यालय में हुई। संघ के जीतू लोहरा की अध्यक्षता में हुई बैठक में निगम प्रबंधन की ओर से कैंटीन भत्ता बंद करने का विरोध किया गया। बताया गया कि निगम प्रबंधन ने कर्मियों के लिए कोरोना काल में कैंटीन बंद कर कैंटीन भत्ता देने का निर्णय लिया था। प्रबंधन ने बिना कैंटीन चालू किए कैंटीन भत्ता बंद करने का निर्णय लिया है, जो गलत है। मीडिया प्रभारी सुनील कुमार ने बताया कि कर्मचारियों को पाँच माह से वेतन नहीं मिला है, इससे कर्मचारियों की परेशानी बढ़ी हुई है। आयुष्मान भारत योजना के तीन अस्पतालों का निरीक्षण करेगी केंद्रीय टीम। प्रधानमंत्री जन आरोग्य योजना के मुख्य कार्यकारी अधिकारी आर एस शर्मा बुधवार को तीन अस्पतालों का निरीक्षण करने रांची पहुंचेंगे। बता दें, civil surgeon doctor Vinod Kumar ने बताया कि आर एस शर्मा रांची सदर अस्पताल, रातू सीएचसी और प्राइवेट में रांची चिल्ड्रन अस्पताल का निरीक्षण करेंगे। इन तीनों अस्पतालों में आयुष्मान भारत योजना के तहत बेहतर कार्य किया गया है। केंद्रीय अधिकारियों के दौरे को लेकर स्वास्थ्य विभाग के वरीय पदाधिकारी doctor V B Prasad, Ranchi civil surgeon और उपाधीक्षक ने स्वास्थ्य कर्मियों को कई महत्वपूर्ण दिशा निर्देश दिए हैं।
झारखंड में फिर मंडराने लगा कोयला संकट का खतरा। झारखंड के पावर प्लांटों में तीन दिनों की बारिश के बाद फिर से कोयला संकट का खतरा हो गया है। बता दें, किसी भी पावर प्लांट में कोयला का पर्याप्त स्टॉक नहीं है। किसी भी प्लांट में कोयला स्टॉक का लेवल न्यूनतम 25 दिनों का होता है, जबकि झारखंड के डीवीसी के प्लांटों में तीन से चार दिनों का ही स्टॉक बचा है। टीवीएनएल में भी दो से तीन दिन का ही स्टॉक है, जिस कारण टीवीएनएल की एक ही यूनिट चालू है। बता दें, टीवीएनएल एमडी अनिल शर्मा ने बताया कि कोयले की आपूर्ति नहीं हुई तो चालू यूनिट को भी बंद करना पड़ सकता है। रांची के सदर अस्पताल में भी होगा हृदय रोग का इलाज। हृदय रोग के शुरुआती लक्षणों का इलाज अब सदर अस्पताल में बेहतर तरीके से होगा। सोमवार को अस्पताल के तीसरे तल पर छह बेड वाले कोरोनरी केयर यूनिट का शुभारंभ हुआ। वहीं वृद्धजनों के बेहतर इलाज के लिए दस बेड वाले जेरियाट्रिक वार्ड का भी उद्घाटन किया गया। बता दें, यह पहला अवसर है जब किसी जिला अस्पताल में हृदय रोगियों के लिए उपचार की सुविधा दी गई है। इस अत्याधुनिक सुविधा के शुरू हो जाने से हृदय रोग से संबंधित कुछ मामलों में उपचार के लिए लोगों की रिम्स पर निर्भरता कम हो जाएगी। जेई लिपिक और कंप्यूटर ऑपरेटर पद के लिए दोबारा ली जाएगी परीक्षा। ग्रामीण विकास विभाग द्वारा अनुबंध पर कनीय अभियंता, लेखा लिपिक सहित कंप्यूटर ऑपरेटर की परीक्षा दोबारा ली जाएगी। बता दें, पंद्रहवें वित्त आयोग के मद से योजनाओं के क्रियान्वयन, अनुश्रवण एवं इससे संबंधित ऑनलाइन कार्यों के लिए इन पदों पर अनुबंध पर नियुक्ति होनी है। विभागीय मंत्री आलमगीर आलम ने अभ्यर्थियों की मांग पर परीक्षा फिर से आयोजित करने का निर्देश दिया है। बता दें, जिला स्तर पर पैनल तैयार किया जाना है। पहली बार वर्णित न्यूनतम टंकन क्षमता के कारण बड़ी संख्या में छात्र बाहर हो गए थे। रांची में नाबालिग से गैंगरेप। रांची के नरकोपी थाना क्षेत्र में रविवार को लोहरदगा से यात्रा देखने पहुँची एक नाबालिग के साथ दो किशोरों ने सामूहिक दुष्कर्म की घटना को अंजाम दिया है। इस संबंध में पीड़िता के बयान पर प्राथमिकी दर्ज की गई है। पीड़िता के अनुसार वह नगजुआ रेलवे स्टेशन से उतरकर चट्टी दशहरा यात्रा देखने जा रही थी। इसी दौरान रेलवे फाटक के समीप बाइक सवार दो लड़कों ने लिफ्ट देने की बात कह उसे बाइक पर उठाया और चट्टी यात्रा की बजाय मुड़हर पहाड़ ले गए। पलामू में वज्रपात से चार की मौत। मंगलवार को पलामू के चैनपुर व नीलांबर पीताम्बर थाना क्षेत्र में दादा पोता सहित चार लोगों की मौत हो गई। बता दें, दादा पोता किराना दुकान से आलू खरीदकर घर वापस लौट रहे थे। इसी दौरान वज्रपात की चपेट में आ गए। वहीं दूसरी घटना चैनपुर थाना क्षेत्र के गांगी गाँव की है, जहाँ वज्रपात से दो महिला मजदूर की मौत हो गई है।
ग्यारहवीं जूनियर नेशनल महिला हॉकी चैंपियनशिप का सीएम हेमंत करेंगे उद्घाटन। झारखंड के सिमडेगा स्थित एस्ट्रोटर्फ हॉकी स्टेडियम में सीएम Hemant Soren ग्यारहवीं जूनियर नेशनल हॉकी महिला चैंपियनशिप का उद्घाटन करेंगे। बता दें, एस्ट्रोटर्फ स्टेडियम में इस चैंपियनशिप का आयोजन 20 अक्टूबर से शुरू होगा। सबसे पहले सीएम श्री सोरेन 14 करोड़ की लागत से बनने वाले एस्ट्रोटर्फ कॉम्प्लेक्स का शिलान्यास करेंगे। इसके बाद लाभुकों के बीच परिसंपत्ति का वितरण करते हुए नियुक्ति पत्र भी देंगे। बता दें, 20 अक्टूबर को सीएम श्री सोरेन डेढ़ बजे के करीब हेलीकॉप्टर से सिमडेगा के एल्बर्ट एक्का स्टेडियम पहुंचेंगे। धन्यवाद।
आवश्यक सूचना, दिन भर की तमाम खबर को जानने के लिए शाम पाँच बजे संध्या समाचार अपलोड किया जाता है, जिसे देखना ना भूले। साथ ही साथ वीडियो को एक लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर करना भी ना भूले। धन्यवाद।